इसरो भारत सरकार के सभी अंतरिक्ष अभियानों का संचालन करने वाली एक संस्था है। इस संस्था के अंतर्गत समस्त अंतरिक्ष अभियानों हेतु प्रशिक्षण इत्यादि किया जाता है। वर्तमान समय में इसरो ने न केवल भारत बल्कि अन्य देशों के उपग्रह प्रक्षेपण में भी अपना अहम योगदान दिया है। अपने सफल कार्यों के चलते इसरो ने खगोल शास्त्र के क्षेत्र में विश्व भर में अपना वर्चस्व भी स्थापित किया है। विक्रम साराभाई द्वारा इसरो की स्थापना 15 अगस्त वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी, जिसका वार्षिक बजट अब लगभग चौदह करोड़ के आसपास है। इसरो की स्थापना सर्वप्रथम भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा भविष्य में अंतरिक्ष कार्यक्रमों की आवश्यकता को महसूस किया था, जिसके तहत सन उन्नीस सौ इकसठ में अंतरिक्ष अनुसंधान को स्थापित किया गया, जिसमें परमाणु ऊर्जा विभाग की अध्यक्षता होमी जहांगीर भाभा द्वारा की गई थी। इसके बाद सन उन्नीस सौ बासठ में अंतरिक्ष अनुसंधान के लिए भारतीय राष्ट्रीय समिति का गठन किया गया, जिसके लिए सभापति के रूप में डॉक्टर विक्रम साराभाई को नियुक्त किया गया। वर्तमान में इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु, कर्नाटक में स्थित है और इसके वर्तमान निदेशक डॉक्टर के सिवान है। इस प्रकार भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक माने जाने वाले डॉक्टर विक्रम साराभाई द्वारा भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम को गठित किया गया। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को की गई। इसरो की स्थापना के समय इसका नाम अंतरिक्ष अनुसंधान के लिए भारतीय राष्ट्रीय समिति रखा गया था। इसरो के कार्य व उपलब्धियाँ। इसरो ने अपनी स्थापना के पश्चात प्रणालियों में जैसे मौसम विज्ञान, टेलीविज़न प्रसारण, दूरसंचार तथा आपका चेतावनी इत्यादि को विकसित किया गया। इसरो द्वारा अपना पहला उपग्रह आर्यभट्ट 19 अप्रैल 1975 में निर्मित करके दर्ज किया गया था। यह पहला उपग्रह सोवियत संघ द्वारा लॉन्च किया गया था। दूसरी ओर भारत द्वारा निर्मित सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल थ्री के द्वारा उपग्रह रोहिणी को 18 जुलाई 1980 में स्थापित किया गया था। इसके अतिरिक्त इसरो ने 2012 में इमेजिंग सैटेलाइट वन को लॉन्च किया था। इसरो द्वारा चंद्रमा का अवलोकन करने वाला चंद्रयान वन साल 2008 में लॉन्च हुआ। 2013 में मार्स ऑर्बिटर मिशन के सफल परीक्षण द्वारा इसरो ने दुनिया भर में खूब ख्याति अर्जित की। इसरो द्वारा समय समय पर विकसित किए गए कुछ खास प्रक्षेपण यान इस ध्रुवीय उपग्रह प्रक्षेपण यान, भू स्तर उपग्रह प्रक्षेपण यान, संवर्धित उपग्रह प्रक्षेपण यान, भू स्तर उपग्रह प्रक्षेपण यान मार्क थ्री। इसरो के नए प्रोग्राम अथवा योजनाएँ। आने वाले कुछ वर्षों में इसरो द्वारा कुछ नए प्रोग्राम शुरू किए जाने वाले हैं, जिसमें से कुछ इस प्रकार है। आने वाले सालों में इसरो द्वारा इंसानों को अंतरिक्ष में भेजने की तैयारी की जा सकती है। इसके साथ ही भारत अपना पहला सूर्य के सोलर कोरोना अध्ययन के लिए आदित्य एल वन भेजने का प्रबंध कर रहा है। 2022 में निसार उपग्रह लॉन्च करने का फैसला लिया गया, जो कि एक रडार उपग्रह है। साल 2024 में भारत अपना दूसरा उपग्रह लॉन्च करेगा, जो विशेष तौर पर मंगल ग्रह के अध्ययन के लिए भेजा जाएगा। साल 2025 में शुक्र के अध्ययन के लिए इसरो अपना शुक्रयान एक ऑर्बिटर लॉन्च करेगा। निष्कर्ष, इसरो ने पूरी दुनिया में एक सफल मुकाम हासिल कर लिया है।
अपने सफल अंतरिक्ष परियोजनाओं के तहत इसरो ने दुनिया भर में ख्याति अर्जित की है। पिछले दशकों में भारत को उपग्रहों को प्रक्षेपित करने के लिए अमेरिका और रूस जैसे देशों का सहारा लेना पड़ता था, परंतु आज भारत स्वयं अमेरिका और रूस जैसे कई देशों के उपग्रहों को अपने प्रक्षेपण यान द्वारा प्रक्षेपित करता है, जो कि हमारे भारत देश के लिए बेहद गर्व की बात है। इसरो भारत और प्रत्येक भारतीय के लिए सम्मान की बात है। धन्यवाद। जय हिंद, जय।